आज सुब सन्निवार है और सुब सन्निवार का मतलब है अमारा चुड़ने का दिन और इस सुब सन्निवार के दिन हम लोग यह पूरे देस में को पेले महाभारत था महा जुड़ा करते थे अरिवसक के महा भारत में हमारे अपने महा भारत में और से पहले यह जो सन्निवार है यह कोई बैसी चीज جो हमको ये कहा जाता है कि ये हमारे लिए अच्छी नहीं है ये महरूस है ये बेकार है इससे बहुत ज्यादा नुपसान होने वाला है इससे बहुत ज्यादा परिशानी होने वाली है ये कोई वी चीज जो हमारे लिए बताई जाती है वो चीज हर हलत में हमारे लिए अच्छी होती ह है ऐसी बात हमाएं है जो हमारे बावा वा झांडर अमबेटकर ने गरंफ लखे ऑर उसके अंदर सारी बातें बताइए है उन सारी बातों से अगर हम मैच करते हैं देखते हैं तो यह पाते हैं कि जो चीज मनुष्य जो चीज खराव या जो चीज गाली में बदली गई है, वो सब गिलोरी थी कभी, चमक थी और जो बावा साब का सोलवा गरंत है जिसको पाली की डिक्सनरी बोलते हैं जिन्नों ने वो पड़ी है या जो और भी पाली की चीज़ें देखी है, पड़ी है, समझी है वो तो अब सब ये जान गए कि जो सब्द हमारे और हमारे बच्चों के निये मनुस खराब बताए गए हैं वो हमारी असली इत्यास वो हमारा असली गौरब और वो हमारी ग्लोरी है वो हमारी चमक है इसलिए बावा साब अमबेटकर जब ये कहते हैं कि आपको पाली पढ़नी है तो पाली पढ़ने का उद्देश से सिर्फ इसलिए उन्होंने बताया है कि पाली पढ़ने से आपको अपने सारे सब्द अपने इत्यास अपने पूरवज अपने भुजरुकर उन्होंने क्या कि यह सारी बातें आपकी जानकारी में आ जाएंगी इसलिए पाली जैसी भासा को डॉक्टर अंबेटकर को प्रमोट करना पड़ा और भारत की सबसे पुरानी भासा को लोगों ने नाम तक खतम कर दिया इसलिए क्योंकि उस भासा में हम जीते हैं और उस भासा को संस्काइट करके जो संस्काइट लोग हैं जो मॉडिफाइड हैं जो बदले हुए लोग हैं जो उसके विरोधी लोग हैं वो जीते हैं यह जो सन्नि वार का जो सब्द है जो आज का दिन है इसको अगर आप सोचेंगे जानेंगे तो सिर्फ nाम सहीई चलता है पर जब पाली पढ़ते हैं तो आपको पता चलता है कि पूरी पाली के अंदर पूरे बुद्ध के साहित्ते के अंदर और जो बुद्ध बोला और जो बुद्ध के 50,000 भिक्तों ने बोला और जो करोडों लोग जो उस समय होते थे उन्होंने जो बोला और जो वो बाचित करते थे उसमें शैश भी नहीं है ना शैश सलजम वाला है ना सटकोण वाला से है विशै वाला से है यानि दोनों से ये बड़े कमाल की बात है कि शटकोन वाला शेय और सल्यम वाले शेय को बोलने का जो तरीका है वो एक ही है शेय और फिर भी हमको जबर जस्ती उसमें शेय डाल डालकर हमारे सब्दों को सबको बदला गया जबकि शेय हमारा नहीं है और आधा रे भी हमारा नहीं है अब आधा रे कितने सब्दों में इस्तमाल होता है अगर आप उसमें से आधारे निकाल देंगे और पाली में देखेंगे कि कैसे बदला है तो आपको समझ में आ जाएगा कि चीजें कैसे कैसे हमारी आँखों के सामने चल रही है पर हमारी महौर हटा के वहां से अपनी महौर लगा दी गई है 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 हमारी जो ध से बना है धम ही धरम है पर धम को धरम आधा रहे हटा के जो पूरा आधा में और पूरा में उसको अधा रहे लगा के उसका मतलब उटा कर दिया और जो कम है उसका कर्म कर दिया और जो वर्ण है उसका वर्ण कर दिया यह सारी बातें आपको पुरानी चीजें पाली जैसी ची में वो या जो बुद का साहित है वो चींक चींक कर बताती है पर वहां तक आपको जाने नहीं दिया जाएगा क्योंकि पाली भासा को खतम कर दिया और यूपी ऐसी में जो एक्जाम होता था वो बंद कर दिया गया क्या बिगाड़ रही थी जब इतनी सारी भासाएं हैं तो कि सबसे प्राशिन भासा आपका क्या बगाड़ रही है पर अगर आपके बच्चे पाली पढ़ें गे और जानें गे तो वह आप से यह सवाल करेंगे कि ये जो शनीवार है यह तो है नहीं तो आपके बच्चे आपको पाली पढ़के बताएंगे कि सन्नी का मतलभ होता है सन्निकट यानि पास-पास बैठना क्योंकि सन्निकट तो हम बहुत कहते हैं कहते हैं मेरे सन्निकट आजा यो सन्नी सिन्नो वर वो धी मुले उससे हम लगातार पढ़ते हैं पाली में और हमें प हमारा एक तरसे अधिकार होता है यह हमें मौका मिला हुआ है तो जब आप सन्निवार का पूरा जानोगे तो आपको पता चलेगा कि पास-पास बैठने का मौका है या पास-पास बैठने का उत्सव है तो आपके बच्चे आप से पूछेंगे कि यह पास-पास बैठने का पा और उस सब को उत्सब कर दिया है तो पास-पास बैठने का उत्सब सबसे important है और हर हपते आता है हर साथवे दिन आता है तो आपके बच्चे या तो आपको पाली पढ़नी पढ़ेगी या पुरानी भासा पढ़नी पढ़ेगी तो आप बताएंगे तो आपको जान के हरानी हो होगी कि कि आप जिस दिन साथ-साथ बेठा करते थे हिखिसे है यजो कि लोग बैठने की कुल करते हैं तो वो साथ-साथ-साथ बैठके क्या करते होंगे ये प्रसंद पूछेंगे आपके बच्चे या आप बताओगे उनको तो आप जानोगे कि आज के समय भी जो हम साथ-साथ बैठते हैं क्यों हम संगती करते हैं क्यों हम मिलते हैं क्या कारण है कि हम आपस मिलते हैं पर अभी तो कारण बदल गया है कि अभी हम दुख दर्द को दूर करने के लिए बैठते हैं पर उस समय जो बैठा करते थे वो इसलिए बैठते है वो भी सासाथ बैठता है वो भी सन्निपात करता है और सासाथ बैठके अपने गैंग का अपना चोरी करने का प्राना बनाता है पर वो दुसकर्म है दुसकर्म है इसलिए उसका परणाम भी दुखद होता है वो हमाई लोग नहीं करते क्योंकि चोरी करना पंच सील के अंदर मना है तो फिर आपके बच्चे आप से पूछेंगे कि ये जो सन्नी पात बहुल है ये अभी क्यों नहीं होता तो क्या जवाब दोगे क्योंकि सन्नी पात बहुल तो अभी भी होता है पर सन्निपात बाहूल का मतलब बदल गया उसका उद्वे से बदल गया जो हमारे गाओं में गाम पंचायत हैं और जो हमारे आयत माने होता है दरवाजा खिड़की और पंच माने पांच यानि पांच लोग का दरवाजा खिड़की या जो पांच लोग हम चुनते हैं या पं बैठें खटे होते हैं तो यह जितने भी लोग आते जाते हैं यह वही सनिपात बहुल है पर सनिवार को नहीं बैठते क्योंकि सनिवार का तो प्रथा खतम करती प्रथा का मतलब है पथा का मतलब है पथ पर जो चलता है यानि जो पथ पर चलता है उसे पथा बना है और पथा चलने का जो चलन था वो तो बदल दिया और वो हमारा सारा तैसनेस हो गया तो हम सनीवार को क्या करते थे और क्या बैठते थे और क्यों बैठते थे ये सारा गायव है हमारे लिखित डॉकॉमेंट में से खतम कर दिया हमारे सब्द को बदल दिया किसी के सब्द को अगर बदल देते हैं तो उसका पूरा इत्यास बदल जाता है और नए सब्द को लेके जो आप कहोगे फिर वो इत्यास नया बन जाता है पुराने सब्द को दो तिन पुड़ी के वाद में लोग भूल जाते हैं इसलिए किसी को याद नहीं के श काम से डर कर जो उनके सत्रू लोग थे उन्होंने ये भर्म फैलाना शुरू किया सनीवार को घड़ से बाहर मत निकलो क्योंकि मनुज दिन है सनीवार को हत्यार मत रखो लोहा मत रखो क्योंकि मौज मनुज दिन है ये बात तो सच है कि सनीवार का दिन मनुज दिन है और क्यों कि लिए किसे बात लिए मनूष है यह किसे नहीं बता पर जिनके हिलाब वो लोग खट्टे होते थे और उन्के लिए महनूष था तो बहु कहते थे सनिवार का दिन हमारे लिए बड़ा महनूष है तुम हतियार फल्द आयी था, सबसे ज्यादा बढ़िया था और हम को सारे काम सनीवार में करनी चाहिए है, क्योंकि सनीवार को इखटे हुने का दिन है, इसलिए यहाँ सनीवार को हम सारे लोग इखटे होते है, और जो कभी जहां जहां आपके गौगहें जहां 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 शेहर हैं वहाँ यह बाद बतानी पड़ेगी के जिनका रखना मनुस्त तो है पर हतियार जिनके पास हतियार नहीं है या जो हमें पशान कर ते हैं हमारे लिए तो बड़ा सुभ होना चाहिए 75 दिन में एक दिन हम यहाँ खटे होते हैं वह एनरची पूरी 6 2 काम करते है 7 दिने में एक इन खटे होने से हमें यह पता चलता है कि हमारे बेहन भाई हम सब साथ खटे हैं इसलिए कोई परईशाना को दिक्कत आए गी तो हमें कोई समस्य आने वाली है नहीं और समस्या कभी आ भी नहीं सकती क्योंकि जो लोग इखटे रहते हैं जो लोग संग में रहते हैं समस्या उन से आती हैं उनको कोई समस्या नहीं आती है क्योंकि इखटे होने वाले जो लोग है वो ताकत होते हैं और जो अलग लग रहते हैं वो कमजोर होते हैं ताकतवर लोगों से औरों को समस्या होती है. जैसे अमरीका के लोग हैं जिनके पास में बहुत बड़े संसादन हैं, जो इक combat हैं जो अपने देज के लिए काम काम करतेे हैं, जो मजबूत हैं उनसे दूसरे कमजोर गेसों के लिए परिशानी हो सकती है. अमरीका को क्या परि करना चाहिए कि यह मनुस्त है पर दूसरों के लिए हैं हमारे लिए तो यह सुभ है तो अपने सुभ दिन को खुब जोड़ सोड़ से मनाना चाहिए हफते में क्योंकि इसी दिन से सीख कर बाद में जो इसाई अब यहां जो आज का टॉपिक है वो टॉपिक है आप सभी से ये निविदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में करके आगे बढ़नी चाहिए य या इसकी जो audio है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए तो आपको liberty है आपको छूट है ये सभी copyright free हैं आप अपने facebook पे अपने page पे अपने tutor पे या अपने handle पे या link को कहीं भी share कर सकते हैं कहीं भी चला सकते हैं आप YouTube पे चला सकते हैं अपने नाम से चला सकते हैं इसके लिए इजाजत लेने की या परमिसल लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सबका है हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सों का है उन्ही की बात को सरल भासा में बताते हैं हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पूजी आपकी है धन्यवाद संगं सरनं गच्छामी संगं सरनं गच्छामी संगं सरनं गच्छामी तूथियं पी बुद्धं सरनं गच्छामी दूतियं पी धम्मंग सर्मंगर्चामी दूतियं पी धम्मंग सर्मंगर्चामी दूतियं पी संदंग सर्मंगर्चामी दूतियं पी धम्मंगर्चामी दूतियं पी धम्मंगर्चामी दूतियं पी धम्मंगर्चामी ततियं पी घम्मं सर्णं पर्चामी ततियं पी संदु शिरू पर्चामी ततियं पी संदं सर्णं पर्चामी साथू, साथू, साथू झाल